नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। हम बात करने वाले हैं शनिदेव की और कुंभ राशि वालों के लिए अप्रैल में शनिदेव की क्या स्थिति रहने वाली है। तो ये गोचर कुंडली आप लोग देख लीजिए। शनिदेव लग्न में बैठे हुए हैं, शनिदेव कुंभ राशि में है, लग्न में है और उदित भी है। तो शनि महाराज राजा बनकर बैठे हैं। शनि महाराज आपके लग्न में और बारहवें भाव के स्वामी हैं, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा अप्रैल का महीना। इस दौरान आप अपने व्यक्तित्व को निखार पाएंगे। योग, मेडिटेशन, प्राणायाम का सहारा लेकर, जिम का सहारा लेकर, फिजिकल एक्टिविटी का सहारा लेकर अपने शरीर को स्वस्थ बनाएंगे। क्रोध, घमंड, अहंकार से दूर रहना है। प्रयासों को चालू रखिए, सफलता मिलती जाएगी और बहुत ही बढ़िया समय रहेगा। कुंडली में पहले घर को सूर्य और मंगल का घर माना जाता है। शनि जो सीमाओं, बाधाओं, परेशानियों और अनुशासन का कारक ग्रह है, यहाँ जातक को कठोरता का संकेत देता है। वे कठोर और गंभीर दिखने लगते हैं जब भी शनि यहाँ पर आता है और गैर लचीली प्रवृत्ति वाले व्यक्तित्व के हो जाते हैं। अपनी स्वराशि में है तो इन सब प्रभावों में थोड़ी कमी आएगी, लेकिन आप बहुत ईमानदार, मजबूत दिमाग वाले होंगे। आप अपनी जिम्मेदारियों के मूल्यों को विचार करेंगे, अपने कर्तव्य और अपनी जिम्मेदारियों को पूरी तरीके से निभाने का दम रखते हैं, सफल होंगे अपने कर्तव्य, अपनी जिम्मेदारियों को निभाने में। आप लोग जीवन में घबराहट और चिंता का सामना कई बार करते हैं, खासकर जब आप अकेले होते हैं तब आप थोड़े से घबरा जाते हैं। बाधाएं आपके जीवन में अक्सर आती हैं, लेकिन आप बाधाओं पर विजय भी प्राप्त करते हैं। कई बार आपकी शिक्षा को भी यहाँ पर शनि प्रभावित करते हैं, लेकिन आप लड़कर अपनी पढ़ाई पूरी करते हैं। ऐसे में कई बार देखा गया कि वैवाहिक जीवन में समस्याओं का सामना करना पड़ता है और परिस्थितियां थोड़ी सी खतरनाक पैदा हो जाती हैं। जीवन साथी से संबंध बिगड़ जाते हैं, लड़ाई झगड़ा हो जाता है। ऐसे में आपको थोड़ा सा संभल कर रहना होगा अपने वैवाहिक जीवन को लेकर लेकर। इस समय में आपको यारी दोस्ती आपकी अच्छी हो सकती है, अच्छी संगति में आप यारी दोस्ती कर सकते हैं, व्यवहारिक होंगे। आप अधिक भावनात्मक नहीं दिखते हैं और कई बार बेचैन और उदास रहते हैं, यानी मन ही मन आप कई बार यहाँ पर परेशान रहते हैं। पहला भाव सूर्य और मंगल से प्रभावित है। जब भी इस भाव में शनि आता है तब अच्छा फल देता है। तो आपके लिए बहुत सारे अच्छे शुभ परिणाम आपको अप्रैल के महीने में मिलेंगे। और आप जन्म से अमीर हो या ना हो, लेकिन खुद अपने बलबूते अमीर बन जाएंगे, अपनी मेहनत से अमीर बन जाएंगे। घर में, परिवार में मुखिया होंगे, न्यायप्रिय होंगे, धार्मिक स्वभाव के होंगे और एकदम पूरा मजबूती से काम करने वाले होंगे। पिता से जितना आपका प्यार होगा उतनी आपकी तरक्की होगी, पिता की भी पुत्र की भी। यदि आपकी जन्म कुंडली में, जो जन्म कुंडली लेकर आप पैदा हुए हैं, शनि कितना भी शुभ क्यों ना हो, शनि आपका कितना भी शुभ क्यों ना हो, जन्म कुंडली में भी शुभ है, यहाँ पर भी शुभ है, लेकिन जब भी आपके घर में कोई खुशी आएगी अप्रैल के महीने में तो ढोल बाजे बजाकर सेलिब्रेट मत करिएगा, चुपचाप सेलिब्रेट करिएगा। शनि के अशुभ प्रभाव जब आपको देखने को मिलेंगे तो आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं, सरदर्द वगैरह हो सकता है। शनि यहाँ पर बैठकर आपके शत्रु चाहे कितने भी बलवान क्यों ना हो, आपके शत्रुओं का सर्वनाश कर देंगे। कारोबार अपना होगा, किसी के नीचे दब दब दबकर गुलामी नहीं करेंगे और नौकरी होगी तो बहुत ऊंचा पद आपको मिलेगा। किसी की हुक्म ना सुनने वाले इंसान होंगे, क्रोधी स्वभाव के होंगे। त्रिलोक किस तरीके से भगवान आपको पालेगा, आपकी सुरक्षा के लिए इंसानों की जरूरत नहीं है, ईश्वर आपकी हर मदद करने को तैयार बैठा हुआ है। जो भी लोग शनि संबंधी काम करते हैं, पेट्रोल पंप का काम करते हैं, भैंस भैंस के दूध का काम करते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा समय है। और आप ये मान के चलिए आपको अपने भाई से थोड़ा सा दुख देखने को मिल सकता है, तनाव हो सकता है, स्त्री से झगड़ा हो सकता है, आप अहंकारी हो सकते हैं, शराब और मांस के सेवन से बचना चाहिए। शनिदेव को आपको तेल या या शनि से संबंधित किसी भी चीज़ का दान करने से बचना चाहिए। और पिता की आप देखिएगा, उनसे रिश्ते अच्छे रखिएगा तो दोनों की तरक्की होगी। घर में अपने शराब ना रखें, आपको मांसाहार भोजन से बचना है। अपने व्यवसाय में अच्छा पल लाने के लिए और अच्छी तरक्की अप्रैल में लाने के लिए आपको एक काम करना है, आपको सात मुखी रुद्राक्ष पहनना है, बंदरों को गुड़ खिलाना है, बंदरों को गुड़ और चना खिलाना है, केला खिलाना है और अपने स्वास्थ्य के सुधार के लिए आपको बरगद के पेड़ पर दूध चढ़ाकर गीली मिट्टी का टीका लगाना है। किसी साधु या संत को, सच्चे साधु संत को चूल्हा दान करने से भी आपको लाभ प्राप्त होगा। शनिदेव को अच्छा कैसे किया जाता है? शनिदेव कर्म के ग्रह हैं। कर्म का ग्रह क्या है? यानी शनिदेव कर्मचारी हैं। तो आप अपने काम में ईमानदारी रखें, आपके नीचे जो लोग काम करते हैं उनको तंग ना करें। आप मंदिर में जाकर सेवा करें, साधु संत की सेवा करें, उनके आशीर्वाद से आपको तरक्की मिलेगी। आप जितना अपने नीचे काम करने वाले लोगों की सहायता करेंगे, जितना लोगों का भला करेंगे, जितना आप लोगों की हेल्प करेंगे, उतना शनिदेव अच्छे होते चले जाएंगे। शनिदेव को अच्छा करने के लिए अगर आपकी शनिदेव आपकी कुंडली में उच्च के बैठे हैं तो फिर शनि का दान करना आपको शुभ नहीं रहेगा। अगर उच्च के नहीं है तो आप शनि संबंधी चीज़ों का दान भी कर सकते हैं। शनिदेव को अच्छा रखने के लिए आपके जो चाचा है, चाचा की सेवा करना, चाचा से रिश्ते अच्छे रखना आपके शनि को मजबूत बनाता है। शनिदेव जो है न्याय के कारक ग्रह हैं, न्याय और शनिदेव का रंग भी काला होता है, इसलिए शनिदेव न्याय के जो भी लोग होते हैं, कोर्ट कोर्ट कचहरी में जो लोग होते हैं उनके कोर्ट का रंग भी काला होता है। तो न्याय देते हैं शनिदेव। अगर आपने किसी को बुरा कहा है तो आपको भी वो रिजल्ट मिलेगा ज़रूर, कम मिले ज़्यादा मिले, ये आपके कर्मों के ऊपर होता है। लेकिन शनिदेव दंडाधिकारी भी हैं, यानी आपने जो गलती की है, आपने जो दंड पाया है, उसको आप कैसे भोगेंगे, ये भी शनिदेव ही तय करते हैं। तो शनिदेव को अच्छा रखने के लिए हनुमान जी को याद करें, हनुमान चालीसा पढ़ें, श्री कृष्ण की आराधना करें, तो इनके आराधना करने से ही आपके बिगड़े हुए शनि को राहत मिलती है और आपको कोई भी अशुभ परिणाम नहीं मिलते हैं। तो शनि को शुभ बनाने के लिए इस प्रकार के छोटे-छोटे प्रयोग भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर शनिदेव आपकी शादी के योग भी बनाएंगे। आप कुंवारे हैं तो शादी के योग भी बनेंगे। एक अच्छा समय है शनि के शुभ प्रभावों को प्राप्त करके, और आपकी राशि के स्वामी भी है, और शुभ कामों में, शादी ब्याह में, पार्टी वार्टी में, व्यापारिक पार्टनरशिप में, व्यापार को बड़ा करने में पैसा खर्च भी होगा। तो कुल मिलाकर आपके लिए स्थिति अप्रैल के महीने में शानदार बनी हुई है। इसको एंजॉय करें और खुशी-खुशी अपने जीवन में खुशियां प्राप्त करें। कोई समस्या, कोई परेशानी है तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराएं और जानें अपने भविष्य का हाल। हरिओम, नमस्कार।